आप दुनिया को जगाने का इतना अभूखोर कार्य कर रहे हैं अभी प्रश्न कैंसर पर आया है इसका एक प्रमुकारण तंबाकू भी है आज की परिस्तितियां देखकर वन विचलित होगता है जैसे हम सब को पता है कि शराब बेचने वाली कंपनियां सोडे का और जो तंब बाकू बेचने वाली कंपनियां हैं उस आद में भी कंपणियों ने जो प्रमुक देश के प्रमुक अभिनेता हैं उनको ब्रैंड मान कंब है जो आम जनता है उन्ने भी सीधे-सीधे पता है कि यह मूर्क बनाया जा रहा है फिर भी कोई गुस्सा नहीं कोई प्रतिक्रिया नहीं तो क्या ऐसे समाज में परिवर्तन लाना संभव है ऐसा प्रतीत होता है जैसे समाज ने जूट के साथ गटबंधन ही कर लिया वो समाज ही है वो समाज ही है गटबंधन की कोई बात नहीं है तमभाखू पान मसाला खैनी गुठखा बेचने वालों को नागरिक सम्मान पदमश्री यह आसमान से थोड़ी टपके है समाज नहीं तो दिये है धर्म को पूरी तरह भ्रष्ट करने वालों को घोर अंधविश्वास पहलाने वालों को पदमश्रण पदमश्रण आसमान ने थोड़ी दिये हैं समाज नहीं तो दिये हैं तो समाज ही ऐसा है जो स्वयम भ्रष्ट है और भ्रष्ट लोगों को ही सर पर चड़ा कर बैठना चाहता है इसमें आपके लिए सीख बस इतनी है कि इन सम्मानों को आप सम्मान देना छोड़ दीजिए उनका नाम है नागरिक सम्मान उनमें बस नाम का ही सम्मान रहने दीजिए उनमें कुछ भी सम्मान नहीं नहीं है देखिए हमारी बड़ी इच्छा रहती है यह मानने की कि हम ठीक हैं या थोड़े बहतर हैं दूसरों से और गलतियां दूसरे लोग कर रहे हैं या समाज कर रहा है या व्यवस्था कर रही है समाज हम हैं व्यवस्था हमारी है नेता हमने चुने हैं अभी नेताओं की पिक्चरों की टिकेट हम लेते हैं आप उनकी फिल्में चनाते हैं उन्हें पदमश्री मिल जाता है फिर वो जाकर की गुटका बेचते हैं हमारे लिए मनुरंजन बहुत बड़ी बात है तुझे लोग मनुरंजन करते हैं वह हमारे लिए सब कुछ आते हैं भारत रतन भी दे देते हैं उनको उनको बोल देते हैं सधी के महानायक है यह और कर क्या रहे हैं ख्यानी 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 आपके बच्चों को तमबाकु चटा रहे हैं आप उनको महानायक बता रहे हैं कि सब कुछ जो हमारे आसपास हो रहा है वो हमारे भीतर की इस्थित का ही प्रतिविम्भ है हम भीतर से जैसे हैं वैसे ही बाहर सब कुछ चल रहा है सम्मान और सत्ता जिन हाथों में है वो हमारे ही हाथ है किसी बाहरी व्यक्ति को क्या दोश देना कुछ हम बुरे हैं कुछ हम बेहोश हैं कुछ तो बात यह है कि हम सीधे ही सीधे बुरे हैं हम जानते बूचते बुरे हैं और कुछ बुराई हमारी ऐसी है जो जानते बूचते नहीं होती हमसे बेहोशी में हो जाती है फिर जब उसका परिणाम सामने आता है तो हम चौकते हैं हम कहते हैं अरे यह हो रहा है यह हो वो कर्टूत हमारी ही है, बस वो कर्टूत हमने नीन्द में करी है, बेहोशी में, तो हमें पता नहीं रगता कि हमारी है, अच्छा एक बात बता ही है, अगर यह गुटकाखेनी बेचते हैं, तो लोग कैसे होंगे, सुचिए, और इनके पास पैसे की कमी तो है नहीं, पर इन में से कोई कुछ कर रहा है, कोई कुछ कर रहा है, और इनकी कुल करतूतें कैसी हैं, वो बिल्कुल जग जाही रहे, तो ये लोग कैसे होंगे, आप समझ रहे, जब ये लोग इस तरह के हैं, इनका पूरा बातावरान इस तरह क तो पूरी इंडस्ट्री ही किस महौल की होगी ये भी समझ लीजिए ठीक है तो वहां से जो उत्पाद आते होंगे वह अनिवारता किस तरह के होते होंगे ये भी समझ लीजिए लेकिन हम इस बात को तो बुरा बोल देंगे कि किसी ने गुटके का विज्यापन करा ये बोलते हुए हमें ज़रा समस्या हो जाएगी कि वहां से जो कुछ भी निकल के आ रहा है वो सब गुटके ही जैसा है क्यों क्योंकि हमें भी तो पिक्चर देखनी होती है ना जिंदगी में और कुछ तो है नहीं तो लग जाता है टीवी और नेट्फिक्स और अमेजन अब उसमें जो भी चल रहा है चले या सिनिमा हॉल भी जाना है जो भी है शुक्रवार को कुछ भी रिलीज हुआ हो जाके बैठ जाना है वहां पर वो जो आप फिल्म देख रहे हैं उसी से गुटका निकल रहा है ये बात आप नहीं समझेंगे बेहोशी में ये संबंध आपको स्पष्ट दिखाई ही नहीं दे रहा वो फिल्म ही गुटका है इन में से आधों के तो अपराधियों से गहरे संबंध है अभी आज ही कल में किसी अभिनित्री क्या च्छापा आप अपड़ा उसी कुछ रकम जब तुई है क्योंकि किसी जबर्दस अपराधी से उसके संबंध है और उसी अपराधी ने उसको इसमाल दे रखा था लेकिन वहीं स्क्रीन पर आके आइटम नंबर कर देगी आप नाचना शुरू कर देंगे तब आपको समझ महीं नहीं आएगा कि हां मामला अंडर वर्ल्ड का चल रहा है कोई वज़ा है ना कि कन्नड और तिल्गू फिल्मे ज्यादा चलने लग गई है ये गुटके बाजों की फिल्मों से उनकी इंडस्ट्री फिर भी बहतर है बॉलीवूड से कुछ काम ऐसे हैं जो वह नहीं होते हैं आप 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 अपने आपस जब भी कुछ ऐसा होता देखिये जो आपको साफ साफ दिखरा है गलत है अपने आप से पूछा करिए मैंने ऐसा क्या करा है जो यह हुआ यह अनुशासन पकड़ लीजिए सड़क पर गढड़ा देखिये अपने आप से पूछिए मैंने ऐसा क्या करा है जो यह हुआ यह अनुशासन कश्टप्रद होता है क्योंकि हमारी प्राकृतिक वृत्ते होती है कह देने की किसी और ने करा है दुनिया गंदी है देखो यह गढड़ा पैदा कर दिया और इस गढड़े से मुझे तकलीफ हो रही है दुनिया के लोग गलत है मैं अच्छा हूं आप उल्टा अनुशासन पकड़िए कहीं कुछ भी देखिए पूछा करिए मैंने क्या करा है जो यह हो रहा है और अगर आप इमानदार है तो इस अर्थर जवाब है कि जो हो रहा है बाहर वो करा तो हम हीने है कि दो तरीके से करते हैं बाहर जो कुछ हो रहा होता है एक कि तमाम तरह का अधर्म और भष्टचार करके और दूसरा बाहर जो अधर्म और भष्टचार है उस पर मौन और शान्त रहके इसलिए मुझे यह जो अध्यात्मिक शान्ति है इससे बड़ी समस्या है जहां आपको आवाज उठानी चाहिए जहां भिड़ जाना चाहिए वहां आप कहते हो अरे यह तो कि बालक बुद्धी दुनिया है माया का प्रपंच है करता रहते हैं हम तो जीवन मुक्त हैं हमें क्या फरक पड़ता है फिर आपको जटका लग जाता है जब आपके घर का पिंटू कि सुलक्ता पाया जाता है अब कहां गई जीवन मुक्त है अब कहां गई शांती अध्यात्निक व्यक्ति को एक सक्रिय सांसारिक कारेकरता होना ही पड़ेगा चुप रहकर हाशिये से मूख दर्शक बने रहकर देखने कि कोई गुंजाईश नहीं है जिस तरीके से हो सके जितने ज्यादा तरीकों से और तीवरता से हो सके उठिये आगे बढ़िये धनोश ठाईये आपका ध्यात्निक मन और जोठी शांते बहुत भारी पड़ रहें थोड़ा विच्छी तर लगए है क्योंकि कभी करा नहीं पर करना पड़ेगा न करने में स्वार्थ है न करने में इज़त भी है न कुछ भी हो रहा उल्टा पुल्टा उसको ठीक करने चलो तो मेहनत भी लगती है समय भी लगता है पैसा भी लगता है कौन लगाए दूसरी बात जो उल्टा पुल्टा कर रहे होते हैं उत तो गलीच लोग होते हैं उनसे जाकर भिड़ोगे तो बेज़ती भी होती है बेज़ती कौन बरदाश्ट करें कि बेज़त होना सीखिए कि सम्मान बहुत बड़ा बोज होता है कि तयार रहे गालियां खाने को बेज़त हो जाने को होई नहीं सकता कि कोई अच्छा काम करने चलो और चोट न पड़े गालियां न पड़े सम्मान न छिने होई नहीं सकता कि आज के समय में सम्मान तो उन्हीं को मिलेगा जो इस सड़ी गली विवस्था को चलाए रहने में सही होगी हैं उन्हीं को मिलेगा सम्मान सही काम करोगे तो चोट और अपमानी मिलेंगे सहो न इतना काफी नहीं है क्या कि काम सही है आप कौन सी शांती ले आलोगे बाबा कृष्ण युद्ध नहीं रुकवा पाए आप रुकवा लोगे हमारा कहना नहीं देखो लड़ाई जगड़ा अच्छी बात नहीं है थोड़ा मैच्योर होके सोचना चाहिए देखिए कोई बीच का रास्ता निकाल लेते हैं क्रिष्ण तो निकाल नहीं पाए आप क्रिष्ण से उपर के हो जब धर्म और अधर्म आमने सामने खड़े हो तो कौन सा बीच का रास्ता निकालोगे लेकिन नहीं, एक पक्ष की तरफ पूरी तरह आ करके निष्ठा दिखाने में हमारी जान जाती है, बड़ा डर लगता है, तो हम कहते हैं कुछ बीच का रास्ता निकल आए, देखिए कुछ सुलह संधी कर लें, फिर पूछ रहा हूँ, कृष्ण ने करा ली थी, तो आप कहां की तोप हो, बात यह नहीं है कि आपको सुलह संधी बड़ी प्यारी है, बात बस इतनी है कि दिल से कमजोर हैं हम, हिम्मत नहीं है, कि गीता की सुनें और उठाई लें हाथ में, हिम्मत नहीं है, तो हम ऐसे बनते हैं जैसे हम बड़े शांती प्रिये लोग हैं, कबूतर उड़ाते हैं छट पे खड़े लोगे, यह कबूतर वाजी, इस से तर जाओगे? कर खड़े लोगे, चन्मत नहीं हैं, कबूतर झांती प्रिया घुरूँक्टर सक 54 नहीं है? कि और कि जी ऐहुआ कि अ, कि लिगना ग्रह कि अदें बिदा हो। अभी कि ले भूब कर दो कि भूजब दूब कि अ भूब कि अजदे हो इजए कर दो